नमस्कार, मैं हूँ अनुपमा, ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है। अस्पताल में प्रसव कराने और अन्य स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए सरकार कई कवायदें कर रही है। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना की वजह भी यही है कि हर कोई स्वास्थ्य लाभ ले सके। लेकिन कोंडागांव का एक गाँव कोनकुड ऐसा गाँव है जो इन सुविधाओं से अब तक परहेज करता आया है। साल बीत गया, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खुले, अब जाकर पहली किलकारी यहाँ गूंजी है। इसे हिम्मत कहिए या ज़रूरत, खैर जिला प्रशासन ने प्रसूता को सम्मानित किया है। कोंडागांव के कोनकुड गाँव में अस्पताल बनने के एक साल बाद पहला प्रसव हुआ। पहला प्रसव कराने वाली महिला को जिला प्रशासन ने सम्मानित किया। गौरतलब है कि कोनकुड गाँव नक्सली मामले में काफी संवेदनशील क्षेत्र है। इस गाँव में आने जाने के लिए बारदा नदी पार करनी होती है। नदी में पुल न होने की वजह से बारिश के दिनों में ये गाँव टापू में बदल जाता है। कोनकुड गाँव में एक साल पहले प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बनाया गया। ग्रामीण छोटी मोटी बीमारी को लेकर अस्पताल तो जाते हैं, लेकिन महिला के प्रसव के लिए या तो घर में ही डिलीवरी कराई जाती है या फिर ग्रामीण शहर की ओर रुख करते हैं। अस्पताल खुलने के एक साल के बाद गाँव की ही महिला मनीष बती मरापी को दूसरा प्रसव हुआ। इसके पहले मनीष बती की पहली डिलीवरी के समय परिजनों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। वहीं दूसरे बच्चे के साथ अस्पताल में भर्ती मनीष बती ने कहा कि इस बात की जानकारी नहीं थी कि यहाँ भी सभी सुविधाएँ हैं। पहले 40 किलोमीटर दूर परेशानी उठाकर फरसगांव या धनोरा जाना पड़ता था। जानकारी मिलने पर इस बार गाँव में ही डिलीवरी कराई, यहाँ किसी तरह की परेशानी नहीं है।
पहले परसगांव डिलीवरी बजाते रहेन नदी पार करके। पहला बच्चा में परसगांव जाए, अभी दूसरा बच्चा में कोणगुड़ आए। कोणगुड़ अस्पताल पुलिस तब परसगांव जाला नहीं पड़ा है। कोणगुड़ अस्पताल में ठीक ठाक डिलीवरी हुई।
प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के डॉक्टर सुदर्शन जोगी ने कहा कि सुदूर इलाके में बने इस अस्पताल में ग्रामीणों को सारी सुविधाएँ दी जा रही हैं। अब इन्हें इलाज के लिए भटकना या परेशान नहीं होना पड़ेगा।
प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कोनगुड़ में खुलने से ग्रामीणों को सारी सुविधा यहीं पे उपलब्ध हो रही है। पहले ये जब यहाँ पे हॉस्पिटल नहीं खुला था तो यहाँ से 40 किलोमीटर दूर ब्लॉक मुख्यालय फरसगांव में जाके डिलीवरी कराना पड़ता था और चूँकि नदी नाले है, रास्ता ख़राब है, लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी होता था। लेकिन जब से यहाँ पे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खुला है और हमारी टीम द्वारा लगातार काम किया जा रहा है, लोगों को सेवा किया जा रहा है, तो लोगों को पहले से बहुत ज़्यादा सुविधा मिला है। अब प्रसव का पूरा सुविधा यहीं पे उपलब्ध है। अपन प्रसव कराते हैं, स्नेक बाइट के केसेस, डॉग बाइट के केसेस, मलेरिया के केसेस, टाइफाइड के केसेस, डायरिया के केसेस, सारे केसेस हम लोग यहीं मैनेज कर लेते हैं। तो अब छोटी छोटी बीमारियों में ब्लॉक मुख्यालय जाने की ज़रूरत नहीं है। इससे लोगों को काफ़ी राहत मिला है।
सचमुच नक्सली समस्या से जूझ रहे इस गांव में इस तरह प्रसूता और उसके परिजनों द्वारा की गई पहल आने वाले दिनों का बेहतर संकेत है।
For more information, log on to www.glibs.in.